चड़ाओ चड़ाओ और सिर पर तुम्हारी ही सर पर मूतेगी शुप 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 शेक दिलिये जा, उसे जा कर समझा दे एगे, बना जाता हूं अभी जाता हूं अभी जाता हूं का से तो ड़ा साहे बना के पूरा घरी पागल है एक बार की समझ में नियाती क्यों चिल्ला रहे हो चाय नहीं लाए खाली आता है हो शोर मचाना मुझे भी आता है हुआ को अरे शेख चली नजड़े माइज आरो भाई जान और यह बोल कैसे राया तुम इहली महली चीज नहीं गाँ के पफड़ान पफड़ान अवे तवे सब और रहें आगलती है आपकी तरह तंसे बहुत है तया हो जारे हो तारो या अर्शकि चौंच पत्रों जल्मा तेरी बाग भीला जा रहे चाहिए बीला अंदर जा अरे क्या कह रही थी वह कैसे बोल रही थी वह पुछ निया बादा भाजार आपकी बड़ाई कर रहे थी परदान जी वह को ना भाजार अंदर आजाओ राम राम जी मैं नू कर रहा हूँ परदान जी गाउं के जो बड़े बुड़े लोग हैं उनकी पैंसन का काम आपके परदान फंड से होगा और जिस पर आप साइन कर दोगे उन्हीं को पैंसन मिल जाएगी अरे करना क्या है परदान जी को एक रजिस्टर पे साइन अंग उठे जिनके लग जाएंगे उनके पैसे आपके खाते में चले जाएंगे उन लोगों का आप बाट देना तो मैं चलूँ बैठो भाई चाय नासता लेकर जाना जमीला चाय बना के लाना परदान जी मेरे पास टाइम नहीं है मुझे और गाउं में भी जाना है कोई बाट ने कोई बाद पी ले ना चाय और तुम क्या बोले चाय वो भी मेरे हाथ की भूल जाओ वो महारानी कलकी आई हुई पलंक पे बैठके चाय पीती है खबरदान जो आज के बाद मुझे चाय के लिए बोला आज के बाद खाना भी तुम बनाऊगे या तुमारी बहन बनाएगी समझ गए यह क्या के रही है इसे क्या हो गया वह मुझे आपता क्या हुआ रुक्सान हो यह आप तो ही पता नी हवाज ही भर रही है परदान जी यह बीच में घुश गया मेरा नंबर था अधा थरड़ी देर में आ जागा बिल्किल गरम हो रही है परदान जी यह कोई बात हुई अरे तो क्या हुआ तुम सारे भाई ही तो हो तुमने तो सोर मचा रखा है सबने आपस में तो फिर सबको लेंसे बुलाओ ना पर तुम लेंसे नहीं वेड़ रहे दोसने हम क्या करा है पर तुमने सारे बत्तमीज है जाहिलो पागलो क्या कहा हम जाहिल है हम बत्तमीज है हम पागल है पागल बता रहा है मैं आया परधान अबे परधान के बच्चे तुझे क्या जरुति वहां फाल तु बोलने की अई है फाल बले तो मैं कुछ से कुछ कह रहे उनकी सुन जेता ता लोगी अबे कुछ कमाना है तो सुननी पड़ेगी यही मोका है कमाने का हाहा मोके बहुत हैंगे जो तक मैं परधान हूं मोके बहुत हैंगे ऐसे करो गर चल रहे वालों टिखाते हैं चल भाई कैसे बैठी हो बाबी क्यों तरी आग फूट रही है दिखाई नहीं देता ऐसे बैठी हूं और बरतन दो लिया तुने नहीं बाबी चल खड़ी हो बरतन दो अभी दो जा कैसे बैठी है भाबी इतने बड़े बाब की चोना है जितना तु रोब जमा रही है बड़े बाब की ना सही मेरा आदमी परधान है परधान है परधान है हाँ वो भी मेरी आदमी की बजोला थे कमीनी कमी नहीं मत क्या दियो वरना बहुत बुरा हो जाएगा और मैं तो ऐसी खाऊंगी आराम से मुझे पर्धान चाय भी पिस्तर पे देखे गया ठीक है मैं भी कम नहीं हूँ आने तो दोनों को आज खाना उनी से बनवाऊंगी बाभी तुमी चूपो जाओ भाईया पर्धान पर्धान लोग क्या कहंगे पर्धान की घर में जगडा बाभी तुम दोनों मत मत बनाओ खाना मैं बना लोगे चुकर सलमा, तू कब तक बनाएगी, आज फैसला हो के रहेगा फैसला हो या नहो, मेरा तो मन है नहीं काम करने का, खाना या तो तू बनाएगी या परधान बनाएगा बही या तो यह आ गै वह भूख लगई है, रोटी बढ़ागी है, रोटी है, भूख लग भी है खुद खाओ और हमें भी खिलाओ अबे यह क्या हो गया तुझे इज़त भूल गई भूली नहीं हो अब याद आई है तो तू अब खाना नहीं बनाएगी नहीं बनाओंगी कर लो क्या करोगे करते क्या खुद बना लेंगे तू भैसे कूँ आप जैसे बोलो भाईया देखाना परना कुछ होने वाला परदान जी आप खाना बना रहे हो परदान जी के भीमार है तुम अपना काम बोलो हमारे घर का माहल पूछना है बात पूछो क्या पूछना है जी गल्ती होगी परदान जी मैं तो पिल्चल वाला अंगुठा रगवाना आता अचा वो एक काम करना पूरे गाहों के भी अंगुठा दर्स तक तुम्ही करवा कर लिया ना रुक्साना हाँ वो रईस्टे ठाकला अंदर दे यह निला सकती खाखा के कटिया और यह जा कटिया रजिस्टे ठाकला यह पूरे काम कर देश्टा करनी कि जुम्हारी है ठीक है यह जी अगर्फ हो गाना पूरी बिल्चल तुस्ता लूँगा चलो भी खाना बनाते बनाते हैं खाना बाई आज बही आजा तुम आटाशान मैं कुछ और करता हूं मसाला बनाता हूं इदो करने पड़ेगा भईया क्या करूँ आला अच्या बता ही लेप गल्डे आटाशार ने सिर्वाइजान वाइजान जल्दी बनाला खाना दोने माहवाजी बर्ये वर्ना कुछ होने वाला पूला इा कर्या दोहूँ आले सिर्वाइजा बनाला अि घ्राइजा भॉँ इड्या कर्ये अव्या ठाल वे वसिंटी ऑगई कर्ये अँव्या अबड़ल्ड ये लेडे धान वी एव्या ये रुठी एवव्या ये तो बिल्कुल मजबूत बनाई है, टिकाओ बनाई है, खा के देखती हूँ ये कैसा खाना बनाया है, इतना मकफूक रखा है इसमें तुमारी माने कुछ सिखाया ना सिखाया, खाना बनाना भी नी सिखाया उंट के उंट हो रहे हो, गाउं के पर्थान हो, ये रोटी भी जली भी बना दी बर्तन भी साप करके खाना नहीं बनाया, कितने गंदे बर्तन हो रहे हैं भावी, जैसी पक्कई वैसी खा लो न सलमा, तो बीज में मत बोल अबे हमें तो बोलने का मोका दे दो आज से अच्छी बनाएंगे, अमरे तो भावी बनाती थी, पता नहीं से क्या हो गया जब दोनों की कमाई खाएगी, तो पकाएगी नहीं क्या कह रही है, राम जा दी, अभी बता दूगी अरे खाना तो खालो बै राम जा खालो, तुम पर खाया भी ने जा रिया क्या कहा? खालो, खालो, हमें तो गाओं में काम से जाना हाँ जाओ, निकलो क्या कहा रही थी, तु पर्धान के सामने? पर्धान के सामने? हाँ पर्धान के सामने क्या, मैं तो तेरे आके भी बोल रही थी सुत्री तेरा मुद बीड़ों के चादा बढल लेगी तो मैं कहारे वो कल के आई होही बात बना रही है मांजा अभी बता दूगे टैज़े poorest इसे इच्छल परिजा आइसा है आशाए चल चल नंतर चल बोल ले दें पड़ ले रहे हैं भाईया पर्धान जी ये लगतो सरकारी आदमी रहा हा लगतो सरकारी दा लोगों को का पट्टी पढ़ा जाए हूँ चल कर देखती है भाई तुम दिक कर मतर लो सब को पैसा मिलेगा लेकिन मिलेगा पर्धान फंट से ठीक है ठीक है ठीक है तुम्हारे गाउवालों लोगों के साइन हो गये हो तो सबसे पहला पैसा आपके गाउवाले लोगों को मिलेगा लाओ तो दिये तो फैर क्यों पर्धान जी चाय पिलाने के मारे हिशिट रखाना चाहरे हो अब टर कर रहे हैं तो गाउं में फिर काई गाउं की समस्चा खबेडार जो चाय बनाई अब पता चला अप्रधान और प्रधान निक परधान जी हमने सुना परधान निया है उनके हाथ की चाहिअगे हाजी हाजी उंगली कट रहे हैं मैं देख आऊ अजी रहंदो परधान जी तुम कहीं मज जाओ तुम साइन करो पैसे लो मुझे ओर गाउं में भी जाना ठीक है अब डेक है अब डेगर साइन करो और काम लेंटा ठीक है भेर बिलते हैं अरे जमीला यह हिज़त करेगी हमारी लोगों के सामने तुम्हें चाय के लिए कहा था पर परवर कुछ नहीं और एक बात सुन लो मेरे कपड़े आने और सलमा के भी मेरा नाम क्यों नहीं लिया मैं क्या इस गर में भाग के आयू तुझे कुछ बोलने की जूरत नहीं है समझी समझ के ही आयू वरना सारा काम टैम पे होता बस मैं एक बास इल्ले इसे इस दसकरनी जानती है तू इसे कुछ चाहिए ना बानी मैं इस गाओं के परदान है परदान अगर तुम परदान हो ना तुम मैं भी परदान नी हूँ परदान नी अरे भाई परदान तू इनके मूँ मत लग चल गाओं में चल रहे चल जाओ इना तो मैं देखूंगे अभी मिल गया चैन आ गया साबर सूट पहनोगी सूट पहन ले जमफर तुम दोलो फिर चलू हो गई चलो अंदर परदान जी आए नहीं लो आगए परदान जी अब बोलो क्या बोलना है बोलो बोलो अच्ब क्यों हो गए हम ना सब सुल लिया क्यों भाईया जो तुम लोगों ने अंगोठे लगाए है वो उल्टे लगा दिये क्या अंगोठा उल्टा वो कैसे परदान जी यार भाईय भी हमारो रोजों ने ने फरंतरे फासता रहे हैं क्या सोच रहे हो परदान जी कुछ नहीं कुछ नहीं क्या वो मुझे गाली दे रहा था उसकी यह मजाल गाली तो वो दे गई जो उठे विल्टा लगवा दिये तो अब हर गर से स्टोर पे देने पड़ेंगे वह भाई हमें देने ज़रत नहीं है वह हमारे का कमी है अर एक बासिला हम तो उनादमियों को चाय नास्ताय अड़क आधरी बिलाते हैं क्या भाईया आगे तुम बता हाँ भाईयो हम बैइमान तो नहीं है वो तो तुम यह सोच रहो जैसे हो हमारे गर में नोटक गड़ी दे गया हो वह हमारा यह कह रहा है जोर में हमुठे में सही करवाल अभी अभी टाइम है ठीक टेकर प्रदान जी अब अब दो एक बात है भाई साब हमुठो से टेले ऑख लेंगे जाले वहाईगी पर्दानी का पूला हुठा लेंगे अगर यह बात है भाई जा वहारे घर में पर दानी चीन ने हरे ऑख तुम ने जबसे रुप्साना आई है जमिना भी काटने को आती है तुय समझ में निया तेरा क्या तू तो अपने घर चली जाएगी लेकिन इस गर में यही लड़ाई चलती रहेगी किस गर में किस की चलती है देख लिया किस की चलती है मेरा गुठा कर रहा है काम बै क्या हो रहा वे किसा हमार समझे नहीं कुछ तुमारी कुछ समझ में नहीं आने वाला तुम खाना बनातो या नहीं क्या नहीं बै इसका हमारा समझे में नहीं आया खाना पकालो से जी वरना क्या करेगी वर्ना मैं समझा रही हूँ वर्ना कुछ हो जाएगा इसका मतलब जो मैं सोच रहा हूँ तू वो करेगी हाँ जी हाँ जी रुकसाना एक बाद सुल ले इस घर का मर्च का कैपसूल लिआया हूँ मैं कर भाई साब आपरदान जी वो कैपसूल इन्हें दिखाई दो इनकी तो तवियत जादी खराब है गोली लाओ या कैपसूल रोटी तो तुम्हें पकानी पड़ेंगी ठीक है आज अब इस घर की रोटी पकाना काम खसम करते देखा ये दोनो तो ये दोनो इनका बाप भी रोटी पकाएगा मुझे ऐसा लगे तो आज कुछ करवा के मानेगी हाँ देख लेंगे कुछ करवा के मानेगी अधा पार ड़ा अधाली बत्तमी जिघाओडी फूण आधाली कुछ कहर करना है जी ऑजगादी क्या दो बालिक पड़ी थेखास चाहर आज मोगाना सगा ड़े हएए अधाली बध्तमी बैरी बैर पार बढ़ेंगे अजय को मुझे माफ कर दो आप जैसे कोगे वैसा ही करूंगी जैसे तों खोओं के वैसा ही करूंगी उद्ध नहीं उत्त परदान अट घर भा कुछ नहीं सब कुछ ठीक था जब से रुक्साना घर में आई ए जब से भिला है सब कुछ और मुझे भी कुछ नहीं करने जेती थी बहिया शेख जी मुझे माफ कर दो जमीला बाजी मुझे माफ कर दो मैं तो क्या मैं तो बाजी जब तुम मुझे देखने गई थी तुम क्या रही थी घर में मेरी चलती है अई है बता सही तो कह रही थी एड़ी ने वहावी है वह एंगे सोचा कभी के ने पीछे रहा जाओ इन्हों ने अपनी-अपनी गमंड में हमें पसा रखा है वह वाव्य एक बाद तुमने वावी को लत्मारा आई हमने तो पूरा काउं को पागल बना रखा औरूर इन्होंने पागल बना रखा बाई इनकी यह नहीं समझ मैं रहा हमने था सरकार ही तो गाउवारा था हूठ है लगवा लगवा लगवागए सारे गाउव के पैसे अड़क कर लिए और गाउवा ने लग ती ली ली जर तो मैं निकाल लूँ अब तुम्हारा दोलो भाई उन्हें गाउवारा पागल बना अब मैं जाना पुलिस में पुलिस में जाने की जुर्रत नहीं है अब हम ऐसा काम नहीं करेंगे क्यों परदान जी परदान जी की बाद सुन लो कसम खाता हूं गाउवालों बच्छों हुआ सो हुआ आज के बाद अगर कोई भी पैसे बेहिमानिका खाए मैं खुदा की कसम जामीला बाजी जो हुआ सो हुआ मैं अपनी गल्ती मानती हूं मुझे माफ कर दो